हमारी सरकार के लिए सुशासन का आर्फ है, सुनवाई सबकी हो, सुविदा हर नागरित तक पहुँचे, सुवसर हर भारतिय को मिले, सुरक्षा हर देश्वासी अनुभव करे, और सुलप्ता सरकार के हर तंत्रकी को सुनिश्चित करनी है. हमारे लिए सुशासन का एक ही मंत्र है, सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास, इसी भाव और स्वभाव के साथ, हम सब जुटे हुए हैं. साथ यो, हमारा ये निरंतर प्रयास रहा है कि सरकार से सत्ता सुख को निकाल कर सेवा के संस्कार घड़े जाएं. ये तभी संभव है जब सामान्य मानवी के जीवन में सरकार का दखल जीतना कम हो, कम करने का प्रयास करना चाहिए. हमारा प्रयास है कि सरकार अठकाने के बजाएं, उल्जाने के बजाएं, सुल्जाने का माध्यम बनें. आप अगर इस सरकार का मुल्यांकन करेंगे, तो यही कोशिश हर कदम पर आप महसूस करेंगे. अब देश दस्तावेजों के एटेस्टेशन के सत्यापन के दौर से बहार निकल रहा है. आपने खुद से प्रमानित कर दिया, खुद जिम्मेदारी ले ली, यही सरकार के लिए काफी है. आज अधिकतर सरकारी सेवाओं को ओनलाइन कर दिया गया है, डिजिटिल करन कर दिया गया है, जन्म प्रमान पत्र से लेकर पेंशन के लिए, जरूरी जीवन प्रमान पत्र तक जादातर सेवाएं ओनलाइन है. पहले जहाँ कागजों, दस्तावेजों और सरकारी दफ्तर के फेर में ही एक सामान ये व्यक्ति फसा रहता था, अब जीवन भहुत आसान हो रहा है. साथियों, हम सुसासन के उस दौर की तरफ बढ़ रहे हैं, जहां जन्ता को आवेदन की जरूरत नहों, बल्कि सरकार उनके घर जाकर निवेदन करें, कि कहीं कुछ समस्या तो नहीं है. आप देखेंगे कि जन्हित की जितनी भी योजनाएं आज चल रही हैं, उनमें लाभार्तियों के चैन से लेकर, उन तक लाभ पहुंचाने के लिए तकनीक का, डेटा साइंस का भरपुरू उप्योग हो रहा है. बेनिफिट डारेक्ट हो, और डिलिवरी क्वीक हो, टार्गेटेड हो, यह हमने सरकार की कारशनस्कृति में लाने का प्रयास किया है. इसी से पारदर्सिता भी आ रही है, जनता की सेवा भी तेजी से हो रही है, और देश के इमानदार करदाताओं का पैसा भी बच रहा है.